हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे UP B.ED Entrance Exam 2022 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की बुक है। आप लोग इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं। कला वर्ग की ये प्रैक्टिस सेट की बुक है। इसमें आपको सामान्य ज्ञान, Hindi, सामान्य अभिरुचि परीक्षण और कला वर्ग के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पूरे उनतालीस से ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही इसमें दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार इक्कीस तक के आपको पेपर भी मिल जाएंगे। पूरे पंद्रह प्रैक्टिस सेट पेपर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। ये जो पुस्तक है हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। यहाँ पे इसकी आप लोग विषय सूची देख सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पे देख सकते हैं। दो हज़ार इक्कीस का पेपर लगाया गया है, तो काफ़ी अच्छी बुक है। ये बुक जो है आपको हर जगह मिल जाएगी। ऑनलाइन भी आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। और साथ ही जो है चक्षु पब्लिकेशन की जो है B.Ed Entrance Exam की गाइड बुक भी आती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसमें सत्ताईस सौ से ज़्यादा आपको महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसमें भी आपको पाँच सॉल्व पेपर देखने को मिलेंगे। न्यू पैटर्न पर आधारित है, बहुत ही अच्छी बुक है, आप लोग प्रिपरेशन के लिए ले सकते हैं चक्षु पब्लिकेशन की बुक। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। तो चलिए इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे बीस, दस क्वेश्चंस आपके जीके जीएस के होंगे और पाँच क्वेश्चंस आपके Hindi लैंग्वेज के होंगे, पाँच क्वेश्चंस आपके रीजनिंग के होंगे। बारह प्लस आपको स्कोर करना है बीस में। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं, गति प्रेरक यानी कि पेस मेकर का जो है निम्न में से किससे संबंधित है ये आपको बताना है। पेस मेकर जो है किससे संबंधित है ये आपको बताना है। गुर्दा से, मस्तिष्क से, हृदय से, फेफड़ा से, किससे संबंधित है ये आपको बताना है। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं, और भी अगर आपको टेस्ट देना है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। नीचे लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे भी बीएड की जो है नॉलेज देता रहता हूँ। तो पेस मेकर का जो संबंध होता है वो होता है हृदय से, यानी कि दिल की धड़कन से। ऑप्शन इसका जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है ये आपको बताना है। ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है? तो ध्वनि का वेग जो है किसमें अधिक होता है? इस्पात में अधिक होता है। ऑप्शन इसका जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न उत्पादों में से किसे आईएसआई चिन्ह प्रदान नहीं किया जाता है? तो विद्युत सामग्री में तो आईएसआई जो है प्रदान किया जाता है, बिस्कुट में भी, कपड़ा में भी, होजरी का माल में जो है आईएसआई चिन्ह प्रदान नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मैं आपको बता दूं, अगर आपको दो हज़ार बाईस में यूपी से बीएड करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी यूपी बीएड की अपडेट है वो अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से सबसे पहले देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है?
भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है? रबी की फसल है वो है गेहूं। ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, एशिया एवं प्रशांत के लिए आर्थिक एवं सामाजिक आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय है बैंकॉक में। ऑप्शन इसका जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, उन अवशिष्ट मामलों पर जिनका केंद्रीय राज्य समवर्ती सूचियों में उल्लेख न हो, कौन विधि निर्माण कर सकता है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो इसमें जो है केवल संसद विधि निर्माण कर सकता है। ऑप्शन इसका जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? संसद। ऑप्शन इसका जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है, ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम आपको बताना है। लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम आपको बताना है और स्टार लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो लॉफिंग गैस का जो रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड है। ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हंसाने वाली गैस के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पीतल किसकी मिश्र धातु होती है? पीतल किसकी मिश्र धातु होती है आपको बताना है। 47 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। पीतल किसकी मिश्र धातु होती है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो पीतल किसकी मिश्र धातु होती है? जस्ता और तांबे की। ठीक है, तो ऑप्शन इसका जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? तो वो है शुक्र। ऑप्शन इसका जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, Hindi का है कि काम बिगड़ जाने के बाद पश्चाताप करना व्यर्थ है, हेतु उपयुक्त लोकोक्ति, इसका अर्थ क्या होगा ये आपको बताना है। काम बिगड़ जाने के बाद पश्चाताप करना व्यर्थ है, हेतु उपयुक्त लोकोक्ति कौन सी है? तो वो है अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुंग गई खेत। ठीक है, तो ऑप्शन इसका जो है डी वाला सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं अगला प्रश्न, कम या नपा तुला खर्च करने को कहते हैं क्या? कम या नपा तुला खर्च करने को कहते हैं क्या? मक्खी चूस या कंजूस या मित भोजी या मित व्ययी। कम या नपा तुला खर्च करने को कहते हैं मित व्ययी। ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अनुपयुक्त परसर्ग का प्रयोग हुआ है किसमें? उसकी काम करने की इच्छा नहीं है, अध्यक्ष को निवेदन करना चाहता हूँ, आठ बजने में दस सेकंड है, नानक ने अपना सारा धन साधुओं में बांट दिया।
अनुपयुक्त परसर्ग का प्रयोग हुआ है किसमें, किस वाक्य में? अध्यक्ष को निवेदन करना चाहता हूँ, इसमें जो है अनुपयुक्त परसर्ग का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन इसका जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वचन संबंधी अशुद्धि से रहित वाक्य कौन सा है? वचन संबंधी अशुद्धि से रहित वाक्य कौन सा है? तो ये वाला जो आपको दिख रहा है जैन साहित्य प्राकृत में लिखा गया है, ये जो है आपका वचन संबंधी अशुद्धि से रहित वाक्य है। ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है? विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। विसर्ग संधि का जो उदाहरण है इसमें मनोयोग, ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसका संधि विच्छेद क्या होगा? मनः धन योग, ठीक है, यहाँ पे विसर्ग लगा हुआ है ये। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, रीजनिंग के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आपको सॉल्व करना है। पी क्यू तथा आर की बहन है, एस आर का पिता है, टी पी की माँ है, निम्न में से कौन से वक्तव्य निश्चित रूप से सही नहीं है? पेन कॉपी साथ में लेके बैठ जाइए आप लोग और सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। रीजनिंग के पांच क्वेश्चन हैं, तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पी क्यू तथा आर की बहन है, यहाँ पे जो पी है वो क्यू तथा आर की बहन है, ठीक है। माइनस का मतलब फीमेल, ठीक है, प्लस का मतलब आप इंगित कर सकते हैं पुरुष को। यहाँ पे देख सकते हैं एस आर का पिता है, एस जो है आर का पिता है, तो इसका पिता इसके ऊपर जाएगा, एस हो जाएगा, पिता है तो प्लस का हम चिन्ह लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद टी पी की माँ है, टी जो है पी की माँ है, तो पी यहाँ पे है तो इसकी माँ ऊपर जाएगी, माइनस कर देंगे, यानी कि फीमेल है। उसके बाद यहाँ पे पूछ क्या रहा है, निम्न से कौन सा वक्तव्य निश्चित रूप से सही नहीं है? टी क्यू की माँ है, यहाँ पे क्या पूछ रहा है, टी क्यू की माँ है, तो टी जो है यहाँ पे मुझे टी लिखना चाहिए, ठीक है, टी, ठीक है, टी। अब यहाँ पे देखिए टी क्यू की माँ है, तो पी की जो है माँ यहाँ पे क्यू है तो सही हो जाएगा, ये वाला आपका सही हो जाएगा, टी क्यू की माँ है तो ये सही है।
एक बार फिर से मैं आपको इसमें समझाता हूँ, यहाँ पे लिखने में थोड़ा गलती हो गई थी। यहाँ पे देखिए पी जो है क्यू तथा आर की बहन है, थोड़ा मैं छोटा छोटा इस बार लिखता हूँ। पी जो है क्यू तथा आर की बहन है, ठीक है। आगे क्या पूछ रहा है, एस आर का पिता है, तो आर यहाँ पे है तो आर का पिता एस यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद टी पी की माँ है, तो पी की माँ यहाँ पे टी हो जाएगी। ओके, निम्न में से कौन सा वक्तव्य निश्चित रूप से सही नहीं है? यहाँ पे पूछ क्या रहा है, टी क्यू की माँ है, तो टी जो है क्यू की माँ है, ये सही है आपका, ठीक है। उसके बाद एस पी का पिता है, एस ये जो है पी का पिता है, सही है। आर टी की बेटी है, आर जो है टी की बेटी है, यहाँ पे टी की बेटी यहाँ पे आर है, तो ये भी सही है। टी एस का पति है, यहाँ पे क्या पूछ रहा है, टी जो है एस का पति है, जो कि यहाँ पे टी जो है एस की पत्नी है, तो ये आपका जो है गलत है, ऑप्शन डी वाला, टी एस का पति नहीं है, पत्नी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे आपको इसको सॉल्व करना है, ध्यान से आप लोग देखिएगा। सबसे पहले डिवाइड को सॉल्व करना है, उसके बाद मल्टीप्लाई को, उसके बाद प्लस को, उसके बाद माइनस को, बॉडमास के रूल से। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सिक्स है तो सिक्स लिख लेंगे। यहाँ पे डिवाइड का चिन्ह लगा है, तो यहाँ पे देखिए डिवाइड को कहा क्या गया है, तो डिवाइड को यहाँ पे गुणे में जो है बदला गया है, तो गुणा का चिन्ह यहाँ पे लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे आठ लिखा गया है, आठ के बाद यहाँ पे जोड़ का चिन्ह लगा हुआ है, तो यहाँ पे जोड़ को देखिए डिवाइड कहा गया है, यानी कि भाग कहा गया है, तो दो लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे गुणे का चिन्ह लगा हुआ है, तो यहाँ पे देखिए गुणे को क्या कहा गया है, गुणे को माइनस कहा गया है, पाँच हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पाँच के बाद यहाँ पे माइनस है, माइनस को यहाँ पे प्लस कहा गया है, आठ हो गया। अब इसे हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम डिवाइड वाले को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे छः गुणे दो का जब आठ में भाग देंगे तो चार आ जाएगा, माइनस पाँच प्लस आठ। अब हम इसको इसको सॉल्व करेंगे, छः चौको चौबीस माइनस पाँच प्लस आठ, आठ को हम इधर ले आएंगे, प्लस में चौबीस हो जाएगा, माइनस का पाँच हो जाएगा। चौबीस आठ जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे जो है बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस माइनस पाँच, बत्तीस में से पाँच जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे सत्ताईस आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन इसका जो है ए वाला करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे आप लोग इसको आपको सार्थक क्रम में दर्शाना है। यहाँ पे सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जन्म होगा, जन्म के बाद यहाँ पे शिक्षा होगी, शिक्षा के बाद जो है शादी, शादी के बाद यहाँ पे जो है <clears throat> मृत्यु हो जाएगी, मृत्यु के बाद जो है दाह संस्कार हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्या आएगा ये आपको बताना है। ई के बाद क्या आएगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा दिमाग आपको लगाना है। तो यहाँ पे ए के बाद जेड है, तो ए का जो अपोजिट होता है वो क्या होता है, जेड होता है। सी का अपोजिट क्या होता है, एक्स होता है। ठीक है, और ई का क्या होता है, वी होता है। तो ऑप्शन जो है सी वाला करेक्ट हो जाएगा। ये सारे की सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इस कैसे याद किया जाए। जैसे ए का अपोजिट जेड होता है तो इसको याद कैसे करना है, आज़ाद करके आप लोग याद कर सकते हैं। ठीक है, बी का वाई होता है तो इसको कैसे याद कर सकते हैं, बॉय करके याद कर सकते हैं। जैसे सी का एक्स होता है तो हम कैसे याद कर सकते हैं, क्रैक्स से याद कर सकते हैं। डी का डब्लू होता है तो हम इसे कैसे याद कर सकते हैं, ड्यू यानी कि माउंटेन ड्यू के नाम से हम याद कर सकते हैं। ठीक है, ई का जैसे वी होता है तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं, इवनिंग के नाम से याद कर सकते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। और भी जैसे एफ का यू होता है तो फुल करके याद कर सकते हैं। ठीक है, जी, जी का टी होता है तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं, जी टी रोड के नाम से याद कर सकते हैं। एच, एच का एस होता है हाई स्कूल के नाम से याद रख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसे याद कर सकते हैं। अब यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन, यहाँ पे सीरीज का क्वेश्चन है, यहाँ पे साठ के बाद क्या आएगा ये आपको बताना है। चलिए सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। साठ के बाद यहाँ पे क्या आएगा, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। Zero six twenty four sixty, यहाँ पर सिक्सटी के बाद क्या आएगा ये आपको बताना है। तो यहाँ पे जीरो कैसे आया, देखिए वन का क्यूब वन होगा और माइनस इसमें कर दिया गया तो कितना आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे छः जो है कैसे आया, दो का क्यूब कितना होता है आठ, आठ में से जब हम दो माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे चौबीस कैसे आया, तीन का क्यूब कितना होता है सत्ताईस, सत्ताईस में से तीन जब हम माइनस करेंगे तो चौबीस आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम चार का क्यूब यहाँ पे चार का की पावर चार माइनस चार करेंगे तो यहाँ पे साठ आएगा। ठीक है, उसके बाद पाँच की पावर हम तीन करेंगे, पाँच की पावर हम जब तीन करेंगे तो यहाँ पे पाँच माइनस करेंगे तो एक सौ बीस यहाँ पे आ जाएगा। तो ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें मैं चार की पावर चार लिख दिया था जो कि चार की पावर तीन होगी। ठीक है, सो फ्रेंड्स यही थे आपके जीके के टॉप टेन क्वेश्चंस, Hindi के टॉप फाइव क्वेश्चंस, रीजनिंग के टॉप फाइव क्वेश्चंस। इन ट्वेंटी क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर देगा। ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको बेहतरीन अंकों के साथ बीएड में प्रवेश लेना है तो। Thank you.